तो अगर आपको UK का tourist visa apply करना है चाहा अपने लिए अपने parents के लिए या अपने बच्चे के लिए या पूरी family के लिए अगर visa apply करना है UK का तो आप इस वीडियो को end तक देखें कि इस वीडियो में discuss करेंगे कि कि आप कैसे online application फिल करके अपना visa apply कर सकते हो पूरी family का आपको कि किसी भी consultant को पैसे देने की जरूत नहीं है किसी भी agent को पैसे देने की जरूत नहीं है अगर आप इस वीडियो को end to end follow करोगे तो आप अपना visa खुस से apply कर लोगे और अपने अच्छे कासे पैसे बचा लोगे क्यों कि जब भी आप किस agent के पास जाओगे तो वह अच्छे प की जब fund calculation की बाद आ दिये कि कितना fund आपके account में होना चाहिए अगर आप UK का visa apply करें हो अगर चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe कर देना अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो thumbs up दरूर देते ना और उन लोग के साथ definitely share करें जो कि UK का visa apply करने का try कर दे है तो चलिए start करते है आप UK की छोड़के वापस चले जाओगे अपने टूरी से तक हतम होने के बाद यह documents आपको दिखाने होते हैं अगर पूरी detail की बात करें कि अगर आप sponsored documents की बात करें और non-sponsored documents की बात करें उसके पर मेरे detail और एक बहुत elaborated video बनाई हुई है उसका link description में आपको मिल जाएग उसके पर मेरे detail video बनाई हुए क्योंकि बहुत calculation होती है कि आपके पास इतना fund होना चाहिए इतने decade trip के लिए तो उसके पर एक detail video बनाई हुई है उसका link भी आपको आ रहा होगा notification में है plus नीचे description में मिल जाएगा उसको जागे check करिए अगर आपको fund calculation जानना है UK के tourist visa के लिए आपको कितना fund दिखाना जरूरी है plus इसके साथ साथ जो mistakes आप avoid कर सकते हो अपने UK visa application फाइल करते time उसके पर भी detail video बनी हुई है उपर आपको notification आणा होगा नीचे उसका link भी description हो जाएगा तो यह तीन video separate है आप जागे चेक करिए जब भी आप UK visa application फाइल करेंगे ताकि आप आपका visa reject ना हो जल्दी से आपका decision आ जाए अगर हम बात करें minor की just for information अगर आप as a minor apply करने वाले हो या आप बच्चों के लिए भी apply करने वाले हो अपने साथ साथ तो उनकी application separate जाती है तो basically अगर आप UK visitor visa या tourist visa apply करते हो तो जितने भी लोग आ रहे होते है यूंकि उनका individual application application आपको file करने होती है अगर आप family of three आ रहे हो दो adult और एक child तीन separate application जाएंगी आपके UK visitor visa में और बस आपको एक चीज़ का देहान रखना है जब भी आप minor application फिल करोगे तो उसमें आपको include करना पड़ेगा कि कौन सा adult उस बच्चे के साथ travel करेगा आप आप to two adult उसमें declare कर स इस वीडियो में दिखाऊंगा कि आप कैसे एक normal 18 plus के लिए application फिल कर सकते हो end to end है step by से follow करोगे आप अपनी पूरी application कुछ से फिल कर सकते हो इसके साथ साथ जब भी आपको biometric book करना होगा जब भी application फिल कर दोगे आप biometric भी book कर सकते हो अगर आपके पास biometric related को कोई question है उसक इसका page है UK government का मैं इसका URL description में दे दूगा तो first page पे आपको दिख रहा होगा कि इसमें क्या-क्या requirement है और अगर आप UK में tourist visa पे आते हो तो आप क्या-क्या कर सकते हो और क्या-क्या नहीं कर सकते हो तो मैं उस पूरी detail में नहीं जाओंगा तो हम सिता जब एकली जाते है कि आ तो जैसे आप इस page पे आओगे आपको सबसे उपर ही खुब सारे book pages के link दिख रहे होंगे तो आपको second last link है apply for standard visitor visa आप इस पे click करिए apply करने के लिए आप नीचे scroll करेंगे और यहाँ पर बटन दिख रहा होगा तो वहारी आप first page पे आता है कि आपको language select करने के लिए next button पे आप यहाँ पर एक country का option बोलगा कि आप कौन सी country से belong करते हैं अगर आप इंडिया से हो या इंडिया लिख सकते हो अगर आप पाकिस्तान से हो तो पाकिस्तान लिख सकते हैं मैं यहाँ पर इंडिया से लेक्ट कर रहा हूं जैसे अपनी country select आप एंटर करोगे आपको option आजाएगा वहां से आपको इंडिया सेलेक्ट करना होगा अब यहाँ पर आपको option पता कर पूछ रहा है कि आपके country में जहां से भी आप ट्रैवल कर रहे हो वहां पर बायोमेट्रिक सेंटर है कि नहीं तो अगर आपको नहीं पता कि आपके नियर इस लोकेशन पर बायोमे तो फिरस्टेटली सिक्सेक्शन होते हैं तो पहले सेक्शन में आपको नहीं पर एपने इमेल रालनी होगी तो यहां पर एकमेंम रैंडम इमेल इड़ जाल रहा हूँ आप पासवर्ड डाल दीजे अपना कोई साथ भी जो भी आपको डालना हो जैसे अपने अपनी डाल देगी आपको नीचे दिख रहा होगा और देन आपको सेवन कंटिनु करना पड़ेगा कर जिर्फी करने को सकते हो तो यहां से इसलिए बोल रहा है कि आपके पास एंफ्लिकेशन करने के बचा जो भी Information होगी हो आपको में लो जाहीग किलिक को लिग्व名 हो एله एड्र सेड क workflows सेगे जीए email address है तो आप yes क्लिक करके वो भी डाल सकते हो अगर नहीं है तो no select करके save and continue second page में आता है आपको telephone number वाला यहां भी आपको अपने number देना है with international postcode support मैं इंडिया से कर रहा हूं तो 091 मेरा international code होगा उसके पर 10 digit का आपका number होगा अब यहीं आप चेक कर सकते हो यह चेकबोक होंगे अगर आप यहीं number UK में यूज कर रहे हो या बहार यूज करोगे उसके साब से आप checkbox select करना और आपको कौन से type का number है तो मेरे लिए mobile number है तो मैं इसको checkbox को check करके save and continue पे click करता हूं अगर आपके पास कोई और number है देन आपको select करना yes और आप दूसर number भी add कर सकते हो अगर नहीं है तो no पे select करके save and continue तो यह third question आपके पास है कि यह आपको अगर contact करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं तो first option होता है कि आप वो आपको call भी कर सकते है text message भी सकते हैं या आप सिर्फ telephone से call कर अटेंड करना चाहते हो या सिर्फ message लेना चाहते हो या आप दोनों ही नहीं चाहते तो first option आता है कि आपको आपको दोनों टाइप से contact कर सकते हैं तो आप यहां पर आएगी detail तो अगर जो भी अगर आप अपने लिए भर रहे हो तो उनका जिसके लिए भी टूइस विज़ा आप रेस कर रहे हो आपको उसकी detail यहां पर भगनी पड़ेगी suppose मैं अपने लिए भर रहा हूं तो मैं अपना नाम में हाँ डालूँगा और अपना surname में हाँ डालूँगा second question आता है कि आपसे पूछ रहे है कि यह आपका यही नेम है या आपका नाम आपने चेंज किया है अगर आपने नाम अपना चेंज किया है suppose आपकी शादी हो गई आपने शादी से पहले कुछ और नाम था या आपने नाम चेंज किया है तो आप यह पर सिलेक करोगे जैसे आप यह पर सिलेक करोगे यह तरह यह यह पर यहापको अपने ड्रेश डालना है तो अगर मैं suppose कुछ भी रहनाम ड्रेश डाल सकता हूं आपका जो भी रिलेवन डीटेव हो आप वो डालिये इसमें City में ड़री डाल देता हूं और in country में आपको अपनी respective country डालनी पड़ेगे और जैसे भी आप entry डालोगे आपको option आजाएगा वो सेलेक्टर सब्सक्ते है और यहाँ पर जैसे आपको अपनी address डालोगे यहाँ पर option आएगा आपको कि is this your corresponding address yes it is तो मैं यह पर सेलेक्ट करके continue आप basically आपसे information चाहते है कि last 2 साल में आप कहां रह रहे थे तो आपको time select करना पड़ेगा आप कितने time से यहाँ पर रहे सब्सक्राइब यहाँ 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 पर यह सेलेक्ट करके वन यह डालता हूं या यह मेरा खुद का घर है तो मैं continue पर क्लिक करूं तो basically वो last 2 साल का address अगरось मांग रहें since मैंने last p에ज पे एक ही साल का address दिया था तो मैं इसे दूसरा address भी मांग रहे तो मैं जिस में change नए address ड़ालुगा पीछे जाकर इसको मैं change कर दूंगा पांक साल के लिए तो जैसे मैं इसको पांक साल करूंगा नेक्स ironically बीच दुबारे पूछेंगे नहीं पूछेंगे अब नेक्स आता है हमारा पासपोर्ट डिटेल तो यहांपे आपको पासपोर्ट लब अपना आपके पासपोर्ट मैं यहां पे random detail दा रहा हूँ आप अपने passport के corresponding जो भी detail है आप यहां फिल कर सकते हैं okay passport okay sorry passport detail की यह 10 साल का होता है तो detail मैं date डले ती यह basically है तो यह 10 साल का difference में continue वेस्ने मुझे error इसले दिया था क्योंकि passport की जो expiry date थी वो past की मैं ने दे थी जो की possible नहीं है तो passport आपका valid होना चाहिए तो next six months तभी आप इस visa लिए apply कर सकते हो तो अभी हमारे question next question है कि आपके पास कोई identity proof है issued by any non-UK government तो आप yes कर सकते हो अगर है तो नहीं है तो आप no select कर सकते हो आपको कोई problem नहीं है क्यों किसे आपके पास passport है वो आपका identification document होगा अगर आपके पास suppose अधार card है तो अधार card detail भी आप डाल सकते हो बट यह आपको driving license details इसमें नहीं applicable होगी suppose मैं यह पर अपना डालता हूँ और यहाँ पर मैं आप number डालता हूँ जो मेरा अधार card number होगा एक random number और इस उट बाई India और उसमें अगर आपकी को अधार card में यूजरी date नहीं होती है तो आप इसको skip कर सकते है otherwise आप default इसको no select कर दिये और save and continue ओके यह option आएगा आपकी nationality को लेके तो आपकी country जहाँ पर आपका birth हुआ है and then यह सारी details straight forward है and यह detail जो आपकी birth place of birth होगा वह आपके passport के होना चाहिए जो भी detail आप नाम आप city का नाम passport में आपको same वैसे का वैसे है है यह आपे लिखना है and यहापे date of birth आपकी अब यह आपको next question पूश रहे कि आपने के पास और कोई nationality है अगर आपके पस है सब्सक्राइब आप dual citizenship hold करते हैं तो आप यह information यह select करके detail डाल सकते है अगर आपके बस इंडियन या आपकी खुद की country के nationality है आप no select करिये सब्सक्राइब करें अब यहाप आप सब्सक्राइब का employment status पूच रहा है अगर आप employed है यह आप job करते हैं आप employee पर select करिये otherwise अगर आप retired है तो आप retired सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप businessman है तो self-employed या unemployed जो भी आपके पास option आता है अगर मैं यहाप इंप्लाइब सेलेक करता हूं तो मैं कोई हाँ पे मेरी इंप्लाइब की डीटील डालनी पड़ी की next page पे तो यहाँ पे मैं unemployed select कर देंगे तो next page पे आपको इंप्लाइब डीटेल वांगेगा बट अगर आप पीछे जाए और अगर बोले कि नहीं आप अगर आपके पास सेविंग आप दिखाना चाहते है फंड का तो आपको पिताना पड़ेगा कि कितनी सेविंग है आपके पास सपोर्ज मैं जीबीप में आप करें आपके पर 10 लाक रुपे है तो रफली यह 10,000 पांड हो जाते हैं यहां पे 10,000 पांड में दिखा रहा हूं कि हाँ में पास सेविंग 10,000 पांड की है और आपके कोई सेविंग नहीं है तो यह आप यह सेलेक कर सकते हैं आप नेक्स कुछन आता है कि आप से पूछ रहे हैं कि आप यूके में जब आ जाएंगे तो आपके जो एक्सपेंडिचर्स होंगे जो डे टू डे वेसिस के वाप कितना स्पेंड करने का एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मैं अपना थाउजन पाउंड पूरे ट्रिप पे जो मैं रहने के लिए में फ्लाइट के लिए मैं एक्सपेक्ट करनो कि मेरा इतना एक्सपेंडिचर होगा यह डिपेंड करता है कि आपकी डिरेशन क्या है स्टे की आप उसके साब से एक रिलेवेंट इन्फोमेशन दी सिच्वेशन यह आप से पूछ रहें कि आप टोटल कितना यूजली मंत में स्पेंड करते हैं इंडिया सेलेक्ट किया था इसलिए मैं को जी बीप और इंडिया दोनों दिख रहा है सब्सक्राइब मेरा मंतली एक्सपेंडिचर 10,000 आइनर में है तो मैं इसको सेव करता है वह आपके पर आप कोई इंफरमेशन वहां दे सकते हैं तो यह इंपोर्टन कोजिशन है कि अगर आप UK आ रहे हैं तो आपके जो ट्रिप का है एक्सपेंसर जो होंगे वो कॉन बेर करेगा वो आप बेर करेंगे या कोई आपका जो आपके फैमिली मेंबर हैं सब्सक्राइ बेटा हो भाई हो जो भी हो वो बेर करने वाला है तो अगर आपका जो ट्रिप है वो कोई स्पॉंसर कर रहा है तो आप यह सिलेक्ट करिए और अगर आप कोई स्पॉंसर नहीं कर रहा है सारा का सारा पैसा आप खुद अपनी जीप से दिना चाहते हैं तो इसको नो सिलेक् विए कि हम अपने यह जाते हैं और उनकी जो फटनिंग के हम दिखाना चाहते हैं तो हम इसको सेट करेंगे और चेंहें पेख करेंगे किए तो क कोई मेरा स्पॉंसर कर रहा है तो यहां पर पूछ रहा है कि वह कौन है या तो अगर आप को employer हैं तो आपका employer की information पूछेगा या आपका कोई family member तो suppose करिए मैं अपने family member की title मांग डाल रहा हो है आप इहां पर information देनी है कि कौन यह trip sponsor करा है suppose मैं यहां दोलताओ की विएक sponsoring my trip या suppose मैं घुमी का गरनाम डाल रहा हूँ तो वहाँ पर कि यहां पर मैं सिटी में मिल्टिन के इंस्टाल दो हुआ है तो अब यह पूरी डिटिल डाल सकते हैं उस इंसान की जो भी आपका वे ट्रिप स्पॉंसर कर रहा है तो अब यहां पर इंफोर्मेशन है कि आपकी जो ट्रिप है वो कितने जो भी ट्रिप स्पॉंसर करें कितना स्पेंड कर रहे हैं सब्सक्राइब में स्पेंडिचर आपका 10,000 है आपने जो भी एक्सपेक्ट किया है आप रफ एस्टिमेट कुछ भी दे सकते हैं बाद यह सेम यहां पर लांस में डिस्क्रिप्शन में आपको थोड़ा स्पेस्टिक होना पड़ेगा कि जिस पी इंसान की आपने डीटेल यहां पर दी है वह आपकी हेल्प क्यों कर रहे हैं तो सब्सक्राइब भूमिका की डिटीट डाल रही है तो मैं बोलो है शीज माई वाइफ अगर आप एक से ज्यादा लोग आपकी ट्रिप स्पॉंसर कर रहे है तो यहां पर आपकी इंफोमेशन वागे टेंटिट है कि किस डेट पे आप अपनी ट्रैवलिंग डेट एक्सपेक्ट कर रहे हैं स्टार्ट करने की और आप कब आपकी एंड डेट होगी तो सब्सक्रा में बात करूं कि मैं 1st February से एक्सपेक्ट कर रहा हूं या 1st March से एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि ट्रैवलिंग डेट और मेरा ट्रिप एक महीने का होगा तो यहां पर आप एंड डेट दे सकते हैं बट यह चुद आपकी एंड डेट होगी उस सिक्स मन्स के अंदर ही होनी ची क कि अगर आपकी इंग्लिस नहीं है तो आप अधर से लेक्ट करके हिंदी भी डाल सकते हो या मैं यहां पर इंग्लिस से लेक्ट करके सेवन कंटिनू अब यहां से नेक्स्ट कुशन आदा है कि आपका जो विजिट है आप यूके में आ रहे हो उसका पॉपस क्या है तो बे यूरिस्ट को सिर्फ घूमने आए हो या आप किसी फैमिली या फ्रेंड को जानते हो तो अगर आप को रिलेटिव को मिलने जा रहे हो आपको रिलेटिव वहां पर रहता है तो आप विजिटिंग फैमिली से लिख करिए और सेवन कंटिनू तो अब यहां पर नेक्स में आ बेटे या बेटी से करो तो आप सिंपली लिख सकते हो कि आम विजिटिंग माई डॉर्टर विजिटिंग माई सन या मीटिंग समवन ऐसे आपको इंफमेशन है टीटिल देनी पड़ेगी एंड क्लिक ओन सेवन कंटिनू अब यहां पर आप से पूछ तो है कि आपकी पार् आपके साथ में ट्रावल करेंगे अगर आप यह से लेक करेंगे तो भी पॉब्लम नहीं है अगर आप यह से लेक करेंगे तो आपको उनकी इंफमेशन भी देनी पड़ेगी उनका पासपूर्ट डीटिल और पाकी इंफमेशन भी देनी पड़ेगी अब यह आप नेक्स पेस पर आता है कि आगर आप यूके ट्रावल कर लोगे तो आपके पर कोई फाइनेशल डिपेंडेंट है क्या आपका कोई बच्चा है क्या नहीं अगर है तो यह साब सलेक्ट करिए अगर नहीं है तो नो पर सिलेक्ट करिए मैं यहाप नोbook सिलेक्ट कर रहाूं कोई फाइनेशल डिपेंडेंट नहीं है और क्लिक ऑठ सेंब कंटिन मैं आप एक रेंडम डीटिल डाल रहा हूँ एन उनकी डेटो बर्थ यह डेटो बर्थ वालिड होनी चाहिए आपके पर जो करेक्ट इंफरमेशन हो आपके अधार कार्ट से या किसी और डॉकुमेंट से गवर्मेंट ऑफिचल डॉकुमेंट से आप वह इंफरमेशन यहां सकते हैं तो मैंने सिंस अपने मदर की डीटिल डाल दिए और यहां पर फादर की डीटिल डालनी है यहां पर भी एक रफ इंफरमेशन दे रहा हूँ आप यहां पर जो भी आपकी कर्रस्पोंडिंग रिलेटिव इंफरमेशन हो आप वह डालिए और सेवन कंटिर पर क्लिक करिए और सिंस हमने लास्ट में पहले सेलेक्ट किया था कि हम टूरिजम परपस से जा रहे हैं और हमने फैमिली को विजिट करने जा रहे हैं तो यह ह आप यह सेलेक्क करीए नहीं है यहां तो लिए यह जा रहे हैं तो अपन пошटे लिए हैं अभर सी niego कर सकते हृइं और में डाली है तो मैं यह स्रेक्ट कर रहा हूं हु कि आक सिर्दक्र हो देश्पने भातिया तैंता की यह हमारे कोई और लेटे यूशे पीन यहां पर मुझे उनका नाम देना होगा आप इन्फरमेशन यह दे आप नेक्स्ट होता है कि वह यूके में कैसे रह रहे हैं उनके पास क्या अथोरिटी है यूके मैंने की यहां पर यूके में पासपूर्ट नंबर आपको देना पड़ेगा अगर आपको उनका पासपूर्ट नंबर पड़ेगा अब next question आता है कि आपका और कोई relative है क्या तिसने एक detail डाल दी है अगर आपके बस और भी relative है आपको यह select कर सकते हैं अगर नहीं है तो no select करके save and continue तो यह जो भी relative इस वीजा और mostly जो हमारे इस वीडियो का टागेट है कि हम family member के लिए बना रहे हैं तो यहां पर हम सेलेक करेंगे no कि नहीं हम किसी group में travel नहीं कर रहे हैं are you traveling with any other person who is not your partner or spouse तो हम usually मैं टागेट कर रहे हैं जैसमने बोला कि हम टागेट कर रहे हैं कि यह family members के लिए वीजा टागेट कर रहे हैं यहां पर select करूंगा no and click on continue अब next page पर आता है कि अगर आप UK में आ गए हो तो आप किस के साथ रहेंगे इस पेज़ पर आपको अपनी accommodation डीटेल डालनी है तो वह नाम यहां पर दिखा रहा है तो यह मैं से पूछ रहे हैं कि मैं UK में कहां पर रहने वाला हूं या same location पर जहां पर मेरे रह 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 रहे हैं तो मैं इस check box को check कर दूँगा अगर आप उनके साथ नहीं अलग रह रहे हैं तो आपको इसको check box को check करने की ज़रूत नहीं है आप save and continue पर click कर सकते हैं और next page पर आपको information डालनी पड़ेगी कि आपका accommodation क्या होने वाला UK में अब यहां पर मैंने सिलेक्ट किया है कि मैं भूमिका के साथ रहने वाला हूं तो मुझे वहां पर उसका phone number, email address और address देना पड़ेगा यहां पर यहां के random detail डालता हूं address और से पोस्ट कोड़ आपको डालना पड़ेगा और यहां से आपको same date in डालनी पड़ेगी कि आप UK में कब उस address पर कब आने वाले हो तो यह usually मैं रखता हूं कि हम जिस date को travel कर रहे हैं उसी date को हम वहाँ पर रहने आएंगे जिस same date जब हम travel कर रहे हैं तो यह detail मैंने पहले दो पेज़ पर एंटर करी थी कि कब हम traveling start कर रहे हैं और कब हमारा trip खतम होने वाला अब आप से information पूछ रहे हैं कि आप इसके अलावब यूर कहीं रहने वाले हो अगर आप yes करोगे तो आपको उस next destination जहाँ पर रहने वाले उसकी information देने पड़ेगी तो मैं आप no select कर रहा हूं और save and continue पर click करता हूं अब next page पर आता है कि आपको UK की travel history देनी है अगर आप UK अलरड़ी आ चुके हो तो आपको उसकी information प्रवाइड करने पड़ेगी since मैंने UK travel नहीं किया यह first timer के लिए तो मैं select कर रहूँगा no अगर आपने UK में आज तक travel नहीं किया है तो click on save and continue अगर आप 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 आपया आते हैं कि अगर आप UK travel नहीं किया उसके लाव आप ने अस्ट्रेलिया, Canada, New Zealand, USA, Switzerland या अदर किसी भी European country में travel किया है तो आपको उसकी information यहां पर देनी पड़ेगी, अगर आप एक बार travel किया है, दो बार travel किया है, दो से पांच बार या छे से जादा बार in last 10 years, तो since मैंने इस किसी भी country में last 10 साल में travel नहीं किया है, तो मैं zero select करूँगा, अगर आप one select करोगे, तो next page पे आपको उसकी information पास करने पड़ेगी आप नेक्स पेज़ पर आता है कि सिंस हमने UK अवाइड करा, हमने USA, Canada, Australia, New Zealand अवाइड किया, अब third page पर आता है, कि इसके अलावा, इन countries के अलावा, आप किसी भी और country में last 10 साल में गए हो कि नहीं, अगर आप गए हो, तो yes select करोगे, और next page पे आपको उसकी information दनी हो, मुझे यहाँ पर travel देनी पड़े, information देनी पड़ेगी, कि मैं कहां गया था, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, इंडोनेशिया, suppose मैं destination दरहा हूँ, अग, और tourism के लिए, तो यहाँ पर आपको information देनी पड़ेगी, कि आपने कब travel किया था, यह date आप अपने passport पे, जो अपने चाहता है, कि इसके अलावा मैं किसी country में कहा था, इंडोनेशिय के लावा, तो मैं select करूँगा, अगर आप यह select करोगे, तो अगेन आपको same information दूसरी country के provide करनी होगी, अब यहाँ पर information चाहता है, कि अगर या तो UK के लिए, या किसी भी और country के लिए, आपका visa कभी भी refuse हुआ है कि नहीं, या कभी report हुए हो कि नहीं, तो यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, अगर आपके लिए applicable है, आप यह select कर सकते हैं, तो आपको बाकी form additional fill करना होगा, यहाँ पर मेरे साथ कुछ भी नहीं है, तो मैं no select करूंगा, and click on save and continue, same question है कि कभी आप UK में illegally travel करे हो, या आपने कभी UK immigration law breach किया है, usually इसका question cancer no है, तो आपको no select करना है, अगर आप इसके लिए, एक भी आपका parameter कुछ applicable होता है, तो आप yes select करिये, तो मैंने आपके no select किया है, मैं click save and continue क्लिक कर रहा हूँ, अप next information आती है कि आपने कभी UK में या आपकी native country में आपके कोई criminal case या कुछ भी ऐसा कुछ हुआ है, अगर हुआ है तो आपको yes select करना होगा, अगर ऐसी कोई भी आपके साथ कोई case है या नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो no last option select करिये, no and then click on save and continue, and अगर आपको warm criminal है, तो usually इन सब के answer आपको no select करने है, अगर आपने कोई भी आपके पर case नहीं है, आपको no select करिये, और आइए इसको check box check करिये, कि अपने सारी information आपने pod लिए उपर, अब next पर आता है, terrorist information, अगर आप किसी organized group से हैं, तो मैं यहाँ पर सब कुछ no select करना है, यहाँ पर check box को check करना है, save and continue पर क्लिक करना है, and save information है, किसी आप group organization से बलॉंग करते हैं, यह usually एक straightforward है, मैं इस पर no select करूँआ, and click on save and continue, अब यह characteristic question है, यहाँ पर भी आपको, अगर आप question पड़ेंगे, have you as a part of your employment activity, undertake paid and unpaid activity, on behalf of non-UK government, अगर है, जो national security से लेटेर, आप यह select करिए, otherwise, इस में straightforward no select करके, usually जो tourist visa के लिए होता है, no select करिए, आप save and continue, अब यहाँ पर आपके employment history मांग रहा है, अगर आप arm force इसमें थे, नहीं थे, या अगर आप इसमें से कुछ भी नहीं है, तो आप last option select करिए, जिसमें आपने उपर में से किसी भी इसी industry में काम नहीं किया है, अब यहाँ पर additional information आप से मांग रहे हैं, अगर आपके बस कोई information नहीं है, तो you can simply click on save and continue, अगर आपके बस कोई information है, तो यहाँ पर पूरा describe कर सकते हैं, otherwise click on save and continue, जैसे आप click कर दोगे, यहाँ पर आपको final एक page आजाई या preview का, जहाँ पर आपने जितने भी details फिल करी हैं, आप यहाँ पर verify कर सकते हो, और आपको लगता है कि कुछ information mismatch है, या कुछ गलब है, तो आप यहाँ पर change, add पर change पर click करके change कर सकते हो, या information कुछ missing है, तो आप add पर click करके add भी कर सकते हो, तो पूरी information आप verify कर सकते हो, यहाँ तक end तक, तो जैसे आप information सारी verify कर लोगे, आप click करो continue पर, नेक्स पर आपसे information पूछेगा कि आपको क्या-क्या document प्रवाइड करने है, तो यह passport detail तो mandatory है, यह other documents है, आपको अपने funds के, आपको जो भी support कर रहा है, evidence of relationship, जो भी आपने प्रवाइड किया है, आपके और आपके sponsor के बीच में, वो, और यह सारे checkbox आपको check करने है, and click on save and continue, नेक्स पेश में यह visitor condition है, कि आप UK में आरे हो, तो आप क्या कर सकते हो, अगर आप क्या नहीं कर सकते, और यह वीसी straight forward information है, आप declaration है, आप सम्मिट करे हो, कि आपने पूरे clauses पढ़ लिए है, जब आप पूरे detail पढ़ लोगे, then is click on this checkbox, and then save and continue, and last declaration, yes, आप अगर age आपकी 18 से plus है, आपकी first option select करिए, या अगर आप किसी और के भी हाद पे select कर सम्मिट करें, तो यहाँ पर आप last option select कर सकते हैं, and finally click on I accept the above, and last same, जो भी आपने declaration दी है, यहाँ पर verify कर सकते हो, अगर आपको लगता है कुछ गलत हो, आप चेंज करके, यहाँ पर इस पर click करके change कर सकते हो, after that click on continue, अब fees option, तो अब यह आपके पास option आता है कि payment के लिए, तो अब यह visa आपको कितने duration के apply कर रहे हो, तो standard visa minimum है 6 months का, उसके अलावा आपके पास 2 years का, 5 years का, 10 years का भी है, तो जितना भी आप select करोगे, उसके साब से आपको visa fees pay करनी होगी, तो यहाँ पर जैसे 6 months सेलेक करके, save and continue पर click कर रहा हूँ, and choose your service, तो basically यहाँ पर आपको standard डिक्चर होगा कि कितना आपको amount pay करना है, and click and save and continue, तो यहाँ पर दिखा रहा है कि इतना amount मुझे pay करना है, तो यहाँ पर दिखा रहा है कि इतना amount मुझे pay करना है, कर दोगे, आपको एक mail आ जाएगा UK government site से कि आपने पूरी information fill कर दी है, तो जैसे आप इसकी amount जो fees है वो pay कर दोगे, तो आप next page पर आजाओगे further action, आपको क्या checklist है, आप यहाँ से download करके वो checklist check कर सकते हो कि क्या आपको करना है, and then आपको VFS Center पे आपको appointment book करनी पड़ेगी, बायमेटरी के लिए तो उसके लिए आप इस link पे क्लिक करिए, यह आपको next page पे लिए बायमेटरी appointment book करने के लिए continue पे क्लिक करोगे, यह basically यह आपको page यह खुल जाएगा VFS Center का, यहाँ पे आपको अपना find center करके book appointment करनी है, तो find center करके click on search, मैं इसमें पूरी detail में नहीं जाओंगा, इसलिकली हाँ पे अपने location specific आपको search करके, आपको वहाँ पी date appointment book करनी है, so that आप वहाँ पे जाके अपना biometric करवा सके, यह था आज का वीडियो जहां मैंने बाताया कि आप online application UK की tourist visa या visitor visa के लिए कैसे fill कर सकते हो, आपको किसी भी consultant या agent की help लेने की जुरूत नहीं है, कोई भी extra पैसे देने की जुरूत नहीं है, खुछ से visa apply करके खुछ से file कर सकते हो और आपका visa definitely आ ही जाएगा, उसके साथ साथ आपको मैं नहीं बता है कि क्या document चाहिए, क्या proof of fund दिखाना होगा, कितना proof of fund दिखाना होगा और क्या common mistakes आप avoid कर सकते हो ताकि आपका decision जल्दी से जल्दी आ जाए, तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, अगर आपको लगता है यह वीडियो आप तो थोड़ी से भी helpful है तो चैनल को subscribe जल्दूर कर देना, क्योंकि हम motivate करता रहता है ऐसी useful वीडियो बनाने के लिए और आपके साथ शेयर करने के लिए, वीडियो वीडियो बनाने के लिए अच्छी बाइध झाले को लिए यह टूर अच्छी लाइध लाइध झाले के लिए तो लिए लाइध टेकर भीड्योंकि लिए खाष्टावरण ग।